सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme 8 5G के realme UI 2.0 के न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलते हैं, साथ ही realme UI 3.0 का अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर realme वालों ने अपने realme 8 5G के अंदर realme UI 2.0 का न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं realme 8 5G का मॉडल नंबर RMX3241 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है A.13 है और ये ऑफिशियल वर्जन है दोस्तों, आई मीन स्टेबल अपडेट है और इस अपडेट का जो साइज है 204 MB का है और इसका रोल आउट डेट जो है फिफ्टींथ जनवरी 2022 है। तो ये था इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर जनवरी फिफ्थ 2022 के साथ करेंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर कुछ कुछ यूजर को कभी-कभी जो है लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी यहाँ पर इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप बिल्ट इन कॉन्टैक्ट ऐप या फिर डिफॉल्ट कॉन्टैक्ट ऐप के थ्रू अगर आप किसी कॉन्टैक्ट को सर्च करते हैं तो उसमें सर्च नहीं हो पाता था और कभी-कभी जो है सर्च होने के बाद भी कॉन्टैक्ट शो नहीं होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है थोड़ा स्लाइटली अपग्रेड देखने को मिलता है। यहाँ पर जो बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था वो यहाँ पर थोड़ा कम देखने को मिलता है और साथ ही जो बैटरी यूजेस है वो थोड़ा इम्प्रूव देखने को मिलता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद गेम स्पेस के अंदर 4D vibration and voice changer features देखने को मिला है कि नहीं मिला है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको कोई सा भी 4D vibration and voice changer features देखने को नहीं मिलता है, आपको ओल्ड वाला ही गेम स्पेस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर जो गेम का परफॉर्मेंस है उसको थोड़ा इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो गेम प्ले है थोड़ा अच्छा देखने को मिलता है, आई मीन स्टेबल और स्मूथ देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए Realme 8 5G में realme UI 3.0 का अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि realme के ऑफिशियल रोड मैप के अनुसार realme 8 5G को Q2 2022, I mean अप्रैल, मई, जून, इन तीन मंथ का Q2 होता है, जिसमें आपको अप्रैल एंड तक realme UI 3.0 का अपडेट जो है realme 8 5G में देखने को मिल जाएगा। तो ये था दोस्तों realme 8 5G का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए दोस्तों, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।